अंबेडकर नगर में सरयू नदी उफान पर है। जिले के करीब 10 गांव भयंकर बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। पानी खतरे के निशान के ऊपर है। बढ़ते जलस्तर को देखकर ग्रामीण दहशत में है। तटीय इलाकों में नदी का पानी पहुंचने से कई गांवों का संपर्क भी टूट गया है। लोग नाव के सहारे आवागमन कर रहे हैं। वहीं क्षेत्र राज्य सुल्तानपुर अंतर्गत बाढ़ का कहर देखते हुए आलापुर के वर्तमान समाजवादी पार्टी के विधायक त्रिभुवन दत्त ने कहा कि शासन से पीड़ितों की मदद कराने का पूरा आश्वासन दे रहे हैं। देखिए पूरी रिपोर्ट राजकुमार मौर्य के साथ।
टीवी में हूँ राजकुमार मौर्य। मैं इस समय पहुंच चुका हूं अंबेडकर नगर के थाना राजा सुल्तानपुर क्षेत्र अराजी देवारा, जहां बाढ़ इस कदर कहर मचाई हुई है कि चारों तरफ अफरा तफरी का माहौल है। और यहां हाल चाल जानने के लिए आलापुर के विधायक त्रिभुवन दत्त जी यहाँ मौजूद हैं। मैं इनसे जो है कि जानना चाहूँगा कि सर, ये जो बाढ़ आई है इसके बारे में आपका क्या कहना है?
देखिए राजकुमार जी, पहले तो मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि आपने मुझे अपनी बात कहने का अवसर दिया। निश्चित तौर से आज बहुत बड़े पैमाने पर आराजी देवारा, माझा कम्हरिया में बड़े पैमाने पर बाढ़ आई हुई है। हर तरफ जलमग्न दिखाई पड़ रहा है, लोगों के घरों में पानी घुस गया है, लोग बहुत ही परेशान हैं। लेकिन हमने अभी शासन प्रशासन से, जिलाधिकारी महोदय से, उप जिलाधिकारी महोदय से, तहसीलदार से व्यक्तिगत मुलाकात करके इस बात के लिए लोगों से मांग की है कि इनकी बड़े पैमाने पर सहायता की जाए और इन जिनके घरों में पानी घुसा हुआ है उनको यहाँ पर बंधे पर ला करके ब्रह्मचारी बाबा की कुटी पर जो ए, मतलब चौकी बनी हुई है, बाढ़ नियंत्रण चौकी बनी है, वहाँ पर स्थापित करने का काम किया जा रहा है। लोगों को खाने पीने का इंतजाम किया जा रहा है, दवा आदि की भी व्यवस्था की जा रही है। हमारी पूरी कोशिश होगी कि प्रशासन शासन से मिल करके इनके लिए भरपूर सहयोग कराने का काम किया जाएगा और हर तरह से ये दैवीय आपदा है, इसे निपटने के लिए हम लोग जो भी सहयोग होगा हमेशा करने के लिए तत्पर रहेंगे।
जैसा आप देख रहे हैं, विधायक जी का कहना है कि हम जो है पूरी कोशिश करेंगे यहाँ के लोगों की मदद के करने के लिए। और इससे मैं एक बात और आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि वही विधायक हैं आलापुर के त्रिभुवन दत्त जी, जो सांसद और जिला पंचायत सदस्य भी रह चुके, अध्यक्ष रह चुके हैं और विधायक रह चुके हैं। और अभी मैंने अपनी आंखों से देखा है, मेरी गाड़ी पीछे चल रही थी, ये पदुमपुर में रुके और अराजी देवारा की एक लड़की थी जिसको सांप काटा था, वो राज अस्पताल पदुमपुर में भर्ती थी, वहाँ पे गए, उनका हाल चाल जाने और इसके बाद वहाँ से सीधे ये बाढ़ में आए हैं जहाँ मेरी मुलाकात हुई है। Rajkumar Maurya, India 24/7 live TV, Ambedkar Nagar.